नमस्कार दोस्तों, pujashakti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे, वो है घर में अगर laddu gopal की सेवा की जाए या उनके जो नियम होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, किन पांच चीज़ों का जो ध्यान है हमें सदैव रखना चाहिए। साथ ही साथ bal gopal की सेवा के बाद हमारे घर में किस प्रकार जो है आपसी प्रेम बनता है या कहीं हम सेवा में कुछ गलतियां तो नहीं कर रहे हैं। वैष्णव संप्रदाय में श्री कृष्ण जी की भक्ति जो है मुख्य मानी जाती है। माना जाता है भगवान कृष्ण के बाल स्वरूप यानी bal gopal की पूजा अगर जिस घर में होती है वहां पर सभी सदस्यों में प्रेम देखा जाता है, आर्थिक तंगी कभी नहीं आती है। साथ ही साथ माता लक्ष्मी जो है अपना स्थायी निवास भी उस घर पर सदैव बनाती हैं। श्री कृष्ण जी के बाल स्वरूप की सबसे ज़्यादा पूजा की जाती है। भगवान श्री कृष्ण को रोज़ हमें माखन मिश्री का भोग ज़रूर लगाना चाहिए। पूरा shringar करने के बाद आपके घर में जो है सुख शांति पूरा दिन बनी रहती है। साथ ही साथ जो पॉजिटिव एनर्जियां हैं या ऊर्जाएं हैं उनका प्रभाव जो है बना रहता है। घर के सदस्य जो है आपसी प्रेम और मानसिक स्थिरता का जो है अनुभव करते हैं। साथ ही साथ भग-, भागवत सहित कई ऐसे पुराण हैं जिनमें श्री कृष्ण की भक्ति के कुछ खास नियम दिए गए हैं। पहला नियम ये है कि अगर घर में bal gopal की मूर्ति है या आप उनकी सेवा करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो वैसे ही पूजा होनी चाहिए जैसे घर में किसी छोटे बच्चे की होती है। सुबह शाम आप भोग लगाएं, सुबह के स्ना-, सुबह जो समय होता है उस समय पर स्नान करवाएं। अगर सर्दियों का मौसम है तो पानी थोड़ा जो है, अ, गर्म लेना चाहिए, जैसे हम छोटे बच्चे को स्नान करवाते हैं। अगर गर्मियां हैं तो पानी का टेम्परेचर जो है थोड़ा ठंडा लेना चाहिए। हो सके तो उनके आसपास पंखे की व्यवस्था अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि गर्मी में हमें जो है, हमें भी गर्मी बहुत लगती है। जिस प्रकार के वस्त्र आप पहनते हैं उसी मटेरियल में, जैसे गर्मी है तो कॉटन के कपड़े, सर्दियां हैं तो सर्दी वाले जो कपड़े होते हैं, वूल के कपड़े होते हैं वो पहनाएं, टोपी पहनाएं। साथ ही साथ उन्हें फूल बहुत पसंद होते हैं, खुशबू बहुत पसंद होती है। अगर हम कहीं बाहर रहते हैं जहाँ पर फूलों की व्यवस्था नहीं हो पाती है तो आप इत्र का जो है उपयोग कर सकते हैं, आप गुलाब जल का जो है उपयोग कर सकते हैं, चंदन की खुशबू का प्रयोग कर सकते हैं। महाभारत, भागवत से लेकर बहुत से ऐसे पुराण हैं जहाँ पर भगवान श्री कृष्ण की महिमा कही गई है तथा ये पुराण जो है इनकी महिमा से भरे हुए आपको मिलेंगे। साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि अगर हम कुछ पांच नियमों का पालन कर लेते हैं तो हमारे जीवन में कभी भी हमें दरिद्रता नहीं देखने को मिलती है। साथ ही साथ कुंडली में अगर कोई भी दोष हो, कितना भी बड़ा कष्टकारी दोष आपके जीवन में चल रहा हो, उनसे भी आपको मुक्ति मिलती है। अब यहाँ पर जो नियम है वो भक्त और भगवान, अ, के बीच के नियम होते हैं, यानी कि ये नियम का पालन मैं करती हूँ, हो सकता है आपके द्वारा नियम थोड़े अलग हो या आप बिल्कुल ही, अ, अलग तरीके से नियम का पालन करते हो। सभी के जीवन जो होते हैं अलग-अलग दिशा में चलते हैं।
भक्त अपने तरीके से अपने आराध्य को रिझाते हैं, परंतु आज हम बताएंगे कि श्री कृष्ण के बाल स्वरूप या laddu gopal जी की भक्ति भक्त को किस प्रकार करनी चाहिए। घर में विराजित हैं तो नन्हे बालक की सेवा किस प्रकार करनी चाहिए ताकि जीवन में जो है आपको कभी भी कष्ट का सामना ना करना पड़े। क्योंकि laddu gopal जी को घर में यदि विराजित किया गया है तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना चाहिए कि उनके पास में एक गाय की छोटी सी मूर्ति हो, ताकि वो कभी भी अपने आप को अकेला ना महसूस करें। कभी हम बाहर जॉब पर जाते हैं या हम ज़्यादा टाइम तक उन पर ध्यान नहीं दे पाते हैं तो एक छोटी गाय की मूर्ति रखना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। साथ ही साथ laddu gopal जी के घर में प्रवेश हो जाने पर आपके घर के वो सदस्य बन जाते हैं। इस बात का आपको सदैव ध्यान रखना है। घर से कहीं बाहर घूमने जाते हैं तो उन्हें घर पर अकेला नहीं छोड़ के जाना चाहिए। अगर आप मार्केट जाते हैं या आप ज़रूरी काम से बाहर जाते हैं तो उनसे कह कर जाइए या उन्हें सुला कर जाइए तथा जितनी जल्दी आ सके उतनी जल्दी आने का प्रयास करें। साथ ही साथ अगर बाहर एक दो दिन के लिए बाहर जाते हैं तो अपने laddu gopal को अपने साथ में ज़रूर लेकर जाएं। साथ ही साथ उनके झूले का प्रबंध, उनकी जो भी उनके हम जैसे हमारे छोटे बच्चों की केयर करते हैं वैसे ही उनका जो सामान हो उन्हें अलग रखकर उसी सामान का जो है प्रयोग करें। घर के सदस्यों के ध्यान रखने के साथ साथ इनका भी ध्यान रखना, इनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करना आपका एक कर्तव्य बन जाता है। ये प्रेम और सेवा को मानते हैं, इसलिए सभी घर वाले इन्हें पूर्ण सम्मान और लाड़ देना चाहिए। साथ ही साथ सभी को ऐसा सोचना चाहिए कि ये हमारे ही हैं। आप अपने प्यार से कोई भी नाम रख सकते हैं, जि, जिस भी नाम आप जब laddu gopal को देखेंगे आपके मन से जो नाम निकले वही नाम से आप उन्हें पुकार सकते हैं। आ, इन्हें रोज़ स्नान करवाना चाहिए जैसे छोटे बच्चे को कराया जाता है। साथ ही साथ मुलायम कपड़े, उनका टॉवेल होना चाहिए, उनके लंगोट होनी चाहिए। लंगोट के बारे में एक वीडियो मैं बना चुकी हूँ, अगर नहीं देखा है तो आप वो भी देख सकते हैं। इन्हें जो है हमें दूध का भोग लगाना चाहिए। जैसे हम नाश्ता देते हैं, हम दोपहर का खाना खाते हैं, शाम की चाय और रात का जो भोजन होता है। पर ये नियम जो है मैं करती हूँ। अगर आप जॉब करते हैं तो आप सुबह का भोग लगाकर उनके साथ में जो सूखा नाश्ता होता है आप वो रख कर जा सकते हैं। जैसे बिस्किट्स होते हैं या नमकीन होते हैं, केले के चिप्स होते हैं, आलू के चिप्स होते हैं, छोटी चॉकलेट्स होती हैं, आप वो रख कर जा सकते हैं। तथा शाम को आकर हाथ पांव धोकर दूध का भोग लगाने के बाद शाम के खाने का भोग जो है आप लगा सकते हैं।
आपके घर में जब भी कोई नया फल, मिठाई या कुछ भी नया खाने पीने के लिए आता है, नॉनवेज नहीं, अंडा नहीं जिसमें हो, जो पूर्ण शाकाहारी भोजन होता है, जब भी आप घर से कुछ बनाते हैं, घर में कुछ नया या लेकर आते हैं, सबसे पहले जो है laddu gopal को इसका भोग लगना चाहिए। ऐसा माना जाता है ऐसे करने से आपके घर में सदैव बरकत का वातावरण रहता है, laddu gopal की कृपा आप पर सदी बनी रहती है। इसके साथ ही साथ इन्हें माखन मिश्री बहुत प्रिय होती है, तो आप इसका भोग जो है रोज़ लगा सकते हैं। इनकी प्यास का भी ध्यान रखना है आपको। इनके लिए अलग एक छोटा ग्लास जिसमें आप शुद्ध जल भरें और गर्मियों का मौसम हो तो आप जूस दे सकते हैं, नारियल पानी दे सकते हैं, रसना दे सकते हैं। आ, कई लोग तो कोल्ड ड्रिंक भी देते हैं, आप आपकी क्षमता अनुसार। जैसे आपको अगर लगता है तो नींबू पानी दे सकते हैं। गर्मियों में जैसे जो जो चीज़ें हम पीते हैं या हम खाते हैं उनका ध्यान रखें। आप तरबूज भोग लगा सकते हैं, ठंड के मौसम में आप laddu दे सकते हैं, ठंड की मिठाइयाँ जो होती हैं उनका भोग लगा सकते हैं। साथ ही साथ गर्मियों में इनकी पंखे की व्यवस्था ज़रूर करें, सर्दी में इनके ठंड के बचाव की व्यवस्था ज़रूर करें। मौसम के अनुसार आप जैसे एक छोटे बच्चे के लिए ख़रीदारी करते हैं, सामान ख़रीदते हैं, उस प्रकार इनके लिए भी ख़रीदें। इनके खेलने के लिए अगर आपको खिलौने मिल जाएं तो आप वो भी दे सकते हैं। कई लोग तो इनकी साथ जो है किताबें, पेंसिल्स, मैंने बहुत से घरों में देखा है, उसकी व्यवस्था भी करके रखते हैं। साथ ही साथ घर के सभी सदस्यों से जो होते हैं उन्हें इनसे बातें ज़रूर करनी चाहिए। आप मन ही मन बात भी कर सकते हैं, पूजा करते समय बात कर सकते हैं, दिन में कभी आप बैठे हुए हैं कहीं पर भी अपने घर में तो इन्हें याद कर कर मन ही मन इनसे बात ज़रूर करें। साथ ही साथ अगर आप कर सकते हैं तो दिन में दो बार इनकी आरती ज़रूर करें। janmashtmi पर इनकी विशेष पूजा करनी चाहिए, जो कि इनका विशेष दिन माना जाता है। जिस दिन आप अपने घर में laddu gopal जी को लाते हैं उस दिन इनका बर्थडे ज़रूर बनाना चाहिए। किस प्रकार हम हमारे छोटे बच्चों का जन्मदिन मनाते हैं, समारोह बनाते हैं, उसी प्रकार आप घर के सभी सदस्य जो हैं इनका जन्मदिन बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आज के ज़माने में जैसे हम हमारे परिवार से दूर रहते हैं, घर में एक ही महिला सदस्य है तथा उनके बच्चे तथा पति हैं, तब सेवा में जब है सात दिन का नियम का पालन जो आपको करना चाहिए। कई घरों में तीन दिन के नियम का पालन होता है, महिलाएं जो हैं। परंतु अगर आपके बच्चे समझदार हैं, जैसे पाँच छः सात साल के हैं, तब उन्हें पूजा करना ज़रूर सिखाएं। सुबह के समय में स्नान करना सिखा दीजिए। और इस समय पर अगर आप भोग आपके घर में व्यवस्था नहीं है, कोई और सदस्य बनाए, तब आप इस समय पर सूखे भोग की व्यवस्था रख सकते हैं। बाज़ार से कचौरी, समोसे या फिर बाज़ार का जो नाश्ता होता है आप वो लाकर रख सकते हैं अपने घर में। नमकीन अलग-अलग तरीके के आते हैं, माखन मिश्री आती है, दही आता है, छाछ आती है, या फिर आप कुकिंग के अलावा जैसे फल होते हैं या कई बार जो मीठे पेड़े होते हैं उनका भोग लगाकर जो है ये सात दिन या तीन दिन जो भी आपके घर में नियम चलते हैं उन दिनों में इस प्रकार जो है आप भोग भोग की व्यवस्था जो है कर सकते हैं। साथ ही साथ हमें कृष्ण जी की पूजा में मोर पंख का बहुत महत्व माना जाता है। जहाँ भी भगवान श्री कृष्ण को विराजित करें सबसे पहले वहाँ सफाई का बहुत ध्यान रखें। उनका अगर आप छोटा सा पलंग, उनका सोफ़ा, उनका तकिया, उनकी चद्दर, साथ ही साथ जैसे हम हमारे लिए सभी चीज़ों की व्यवस्था करके रखते हैं ठीक उसी प्रकार उनकी व्यवस्था ज़रूर करके रखें। मोर पंख जो है आप इनके मुकुट में भी लगा सकते हैं या फिर आप जो है इनको इनके साथ में भी रख सकते हैं। इससे क्या होता है, घर की जितनी भी नेगेटिविटी ऊर्जा है वो बाहर चली जाती है, साथ ही साथ शत्रुओं की बुरी नज़र आपके घर पर कभी नहीं पड़ती है। बांसुरी भगवान कृष्ण को बहुत प्रिय होती है। आ, सभी वस्तुओं में बांसुरी जो होती है विशेष मानी जाती है। तो बांस की बनी हुई बांसुरी या फिर चांदी की बनी हुई बांसुरी आप laddu gopal जी के पास रखें, इससे घर के सभी वास्तु दोष जो हैं वो दूर होते हैं। इसके अलावा एक नियम और बताना चाहूँगी, जब उनके कपड़े अगर फट जाते हैं तो उन्हें दोबारा सिलकर जो है कभी नहीं पहनाएं। आप अपनी क्षमता अनुसार आप घर पर भी बना सकते हैं, बहुत आसान होते हैं उनके कपड़े बनाना भी। तो आप बस इस बात का ध्यान रखें कि फटे हुए कपड़े और सिले हुए, हाथ से सिले हुए कपड़े उन्हें जो है कभी ना पहनाएं। आप जो है घर पर ही भी बना सकती हैं, आप सिर्फ श्रद्धा से बनाएं, वही उन्हें प्रिय होंगे। इसके अलावा उनकी जो लंगोट होती है उन्हें भी बदलें, जो उनके अंदर पहनने वाले वस्त्र होते हैं उनकी सफाई का भी पूरा पूरा ध्यान रखें। साथ ही साथ गाय की मूर्ति उनके साथ सदैव रखनी चाहिए। अगर बछड़े को दूध पिलाते हुए आपको मिल जाए गाय की छोटी मूर्ति तो बहुत ही शुभ रहेगी, इससे घर में संपन्नता आती है। शंख जो है वो भगवान श्री कृष्ण के पास रखना चाहिए। शंख आसपास के वातावरण को जो है बहुत पॉजिटिव बना देता है, साथ ही साथ आपके पूजा घर में जो है शांति आने लगती है। इसके अलावा आपके घर में जब श्री कृष्ण जी की पूजा होती है तो हमें गरुड़ घंटी जो होती है वो रखनी चाहिए। गरुड़ भगवान विष्णु के वाहन हैं। आनंद और उत्साह का माहौल जो है गरुड़ घंटी को बजाने के बाद घर में आने लगता है। इसके अलावा जब सावन का महीना आता है या बारिश होती है तो इस समय पर laddu gopal जी को बाहर घुमाने अवश्य लेकर जाए। अगर बाहर नहीं जा सकते हैं तो घर की जो गैलरी होती है वहाँ पर लेकर ज़रूर खड़े हों। तुलसी जी सदैव अर्पित करनी चाहिए, उनसे प्रेम स्वरूप जो है बात अवश्य करें। साथ ही साथ भोजन करवाते समय, उन्हें भोग लगाते समय उन्हें प्यार से पुकार कर कहिए कि कानू बेटा या गोपाल या जो भी आप प्यार से कहते हैं आकर भोग लगाइए, जिससे कि आप जब भोग लगाएंगे वो तो ठीक है, परंतु जो आपका प्यार होगा वही असली भोग माना जाएगा। यानी कि आपके मन से जो आवाज़ निकलेगी वही गोपाल जी सुनेंगे और वही प्यार जो है उन्हें सदैव आपके घर में जो है अपनापन दिलाएगा। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।